तो मैं फ्रेंट्स आज हम सिखें के डिस्टिंग्विश बिट्विन सेल एंड हायर पर्चेस अग्रिमेंट तो सेल तो हम सबको मालूम है सेल मतलब एक्जामपल दू अगर मैं स्टेशनरी में गया जाकर से मैंने पैंसल लिया और इस पैंसल के बतलिया उसको मैंने यह पैंसल्पल अगरिमेंट में हम लोग कॉन्ट्राक्ट बनाती है जिसमें यह लिखा रहता है कि जिस दिन आप यह प्रड़क की पूरी पेमेंट कर दोगे उस दिन यह ओनर्षिप इस गूट्स की ओनर्षिप आपको ट्रांस्फर हो जाएग I am आपको एक्जम्पल रहता हूं अभी आपने एक कार को पर्चेस किया इंस्टॉल्मेंट बेसिस पर कार की वेल्यों टैनलाक रुपीस आपने बोला हर महीने एक एक लाक रुपे पे करूंगा मैं तो यहां पर जब आप लास्ट इंस्टॉल्मेंट पे करोगे मतलब वो दसव कंपनी वो शूरूम आपको वो कार दे देगा प्रशेशन देगा पर ओनर्शिप कप देगा जब आप पूरा का पूरा पेमिंट करोगे कि आप देखते सबसे पहले एक्ट कि इस गवन बाइस सेल आफ गुड्स एक नैंटीन थर्टी जो सेल है कुंसा गवन करता है सेल आप चाहू तो सेल की बात करें कि गुड्स का पॉर्शेशन अभी ले लो या फिर बात मिले लो उससे कुछ फरक नहीं पड़ता है बट हेर इन केस आफ हायर पर्चेस अग्रीमेंट पॉर्शेशन आफ गुड्स नेसेसरीली बेंग ट्रांसफर इमिडियेटली मतलब यहा गाड़ी आपको दे दी जाएगे आप गाड़ी को अपने साथ घर लेके जा सकते हैं कि ट्रांसफर ऑफ ओनर्शेप ओनर्शेप ऑफ गुड्स इस ट्रांसफर इमिडियेटली ओन दस्पॉर्ट ओनर्शेप ट्रांसफर होता मेरे दोस्तों अभी गया पाच रुपर दिया यह पैंसेल लिया ओनर्शेप किसके हाथ में अगई मेरे हाथ में अगई मेरे दोस्तों ओनर्शेप गुड्स इस ट्रांसफर्ड ऑन दे पेमेंट अव लास्ट इंस्टॉल्मेंट जिस दिन आप गाड़ी की आखरिक किष्थ भरोगे उस दिन ओनर्शेप आपको कांट्रेक को कांट्रेक को क्या कर सकता है यह राइट होता है यह राइट होता है हाईर पॉर्चेस में राइट रिपशेस दी हुई चीज वापस लेना राइट टू री पसे मतलब दिया हुआ चीज वापस लेना सेलर हैस नो राइट टू रिपसेस दा गुड्स एक बार गुड्स बेच यह पैंसिल मैंने खरिद ली तो वह स्टेशनरी वाला मेरे से पैंसिल वापस मांगी ने सकता मैं दूंगा भ सब्सक्राइब किया चाट वह भी नहीं किया तो जो सेलर है वह अपने गुड्स को क्या करेगा री पॉसर्स करेगा मतलब आएगा आके गाड़ी उठागे लेके जाएगा अपने घर जरूत ने होती है मतलब यह हद दो यहाँ पैसा दो वह प्रड़क दो लेकिन यहाँ पर जरूत होती है क्यों क्यों है यहाँ पर पैसे की बात है यहाँ पर ओनर्शिप की बात है on the spot सब कुछ नहीं होता मेरे दोस्तों आप यहाँ पर इंस्टॉल्मेंट में पैसा पे करत हो और जो ownership है वो लांश्ट में आपके पास आते तो यहां पर mandatory होता है हमारा return agreement बनाना तो आज हमने बहुत ही सिंपल सा topic पड़ा जिसका नाम है sale versus higher purchase agreement thank you very much my friends अच्छा लगाओ तो लाइक किजिए subscribe किजिएगा